आज मैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चटपटी मिक्स सब्जी बनाने वाली हूँ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका विलेज कुकिंग में। तो कैसे हो आप सभी लोग। आज मैं halwai style mix sabji घर पे ही बनाने वाली हूँ, तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और बहुत ही कम समय के साथ में बन के ये सब्जी तैयार होगी। तो यहाँ पे देखिए, सब्जियों में मैंने एक बड़े साइज़ का गोभी का फूल लिया है और मैंने यहाँ पे कुछ लिए है सेम, और ये है गाजर। गाजर यहाँ पे लिए मैंने दो सौ से ढाई सौ ग्राम, और यहाँ पे ली है मैंने ताज़ा फ्रेश मटर। तो अभी देख लीजिए आप लोग, मैंने सब्जी को भी काट लिया है। तो गोभी को काटा है मैंने ऐसे बड़े बड़े पीसेस में, और आलू को भी मैंने थोड़े बड़े साइज में ही काटा है। तो यहाँ पे सब्जियों को मैंने कटोरी से नाप के ले लिया है। एक कटोरी यहाँ पे ली है मैंने सेम और गाजर, मटर, और दो मीडियम साइज़ के काटे हैं टमाटर, और चार से पाँच काटी है हरी मिर्च, और यहाँ पे दो मीडियम साइज़ की काटी है मैंने लंबे लंबे पीसेस में प्याज। यहाँ पे सूखे मसालों में लिए मैंने एक चम्मच मिर्च पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर और नमक अपने स्वाद अनुसार, और आधी चम्मच लिए मैंने यहाँ पे कस्तूरी मेथी और एक चम्मच लिया है धनिया पाउडर। और आज मैं तड़का धनिए से और साबुत मिर्च से लगाने वाली हूँ सब्जी में। तेल भी हमारा अच्छे से गर्म हो गया है, तो चलिए अभी हम अपना तड़के को डाल देते हैं। और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, हमें एकदम से धनिए को काला नहीं करना है, हल्का ब्राउन होने तक की भून लेना है ऐसे। तो अभी मैंने जो प्याज काट के रखी है, तो अभी मैं प्याज को भी डाल दूंगी। प्याज डालने से पहले यहाँ पे डाली है मैंने चुटकी भर कस्तूरी मेथी, और ऐसे कस्तूरी मेथी पहले डालने से सब्जी का टेस्ट है जो वो और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो अभी देखिए यहाँ पे मैंने प्याज भी डाल दी है और प्याज को भी मैं थोड़ा ऐसे भून लूँगी। यहाँ पे हल्का प्याज का कलर थोड़ा चेंज हो गया है, हमें ज़्यादा ब्राउन नहीं करनी है प्याज। तो अभी हम अपने सूखे मसाले डाल के भी थोड़ा मसालों को भी भून लेंगे प्याज के साथ में। यहाँ पे एक मिनट के लिए मैं लो मीडियम पे मसालों को भी भून लूँगी और उसके बाद मैं डालूंगी अपने कटे हुए टमाटर। तो सभी मसाले अच्छे से भुन गए हैं, तो चलिए यहाँ पे टमाटर को भी डाल देती हूँ और साथ में ही डाल दूंगी यहाँ पे हरी मिर्च। इनको अच्छे से मिक्स कर दूंगी और थोड़ा एक मिनट के लिए मैं ऐसे ही मसाले के साथ में टमाटर और हरी मिर्च को भून लूँगी। तो टमाटर हमारे अच्छे से गल गए हैं, तो अभी मैं मटर को भी टमाटर के साथ में थोड़ा ऐसे भून लूँगी। और मैंने मटर इसलिए डाली है पहले ताकि हमारी मटर है वो जल्दी से गल जाए। मटर में थोड़ा ज़्यादा समय लगता है गलने में, तो इसलिए हम मसाले के साथ में थोड़ा ऐसे पका लेंगे मटर को ताकि हमारी मटर थोड़ा जल्दी से गल जाए। बाकी सब्जी तो हमारी आसानी से गल जाती है। तो यहाँ पे अभी मैं अपनी बाकी सब्जी भी डाल देती हूँ कटी हुई, और बाकी सब्जी डाल के मैं अच्छे से इनको मिक्स कर दूँगी मसालों के साथ में। अभी मैंने यहाँ पे गोभी नहीं डाली है, तो पहले मैं मसालों के साथ में अच्छे से सब्जियों को मिक्स कर देती हूँ और उसके बाद में डालती हूँ यहाँ पे मैं फूल गोभी। तो अभी गोभी को डाल के भी मैं ऐसे अच्छे से इनको मिक्स कर दूँगी।
तो यहाँ पर देखिए सभी सब्जियाँ मसाले के साथ में अच्छे से मिक्स हो गई है और यहाँ पे मैंने एक कटोरी पानी डाला है इसमें। तो यहाँ पे सब्जी को मैं पकने के लिए छोड़ दूंगी और गैस की फ्लेम कर दूंगी लो मीडियम। तो अभी देखिए फाइनली हमारी सब्जी बन के रेडी हो गई है और सब्जी हमारी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रही है देखने में ही, और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चटपटी लगने वाली है। और आप चाहे इसे रोटी या पराठे या पूरी के साथ में भी खा सकते हो। और ऊपर से डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और अगर आपको आज की हमारी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। चलिए मिलती हूँ मैं आपसे अगली रेसिपी के साथ में, जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।